नमस्कार मैं हूँ नुपूर और आप देख रहे हैं राजस्थान तक गर्मी बढ़ने के साथ ही राजस्थान की राजनीती में भी उबाला गया है एक तरफ जहां नेताओं की बयानबाजी ही अब तक आगुगल रही थी तो इसी बीच आम आदमी पार्टी की दस्तक ने कॉंग्रिस और बीजेपी का चैन ही चीन लिया है अब तक ये लड़ाई राजस्थान में सिर्फ दो ही पार्टी में देखने को मिल थी लेकिन सद्यों पुरानी परिपार्टी तोड़ने के लिए एक नई पार्टी ने अब आहट दे दी है जी हां आम आदमी पार्टी जो कि आम आदमी के हक के मुद्दों को लेकर राजस्थान में अपनी जमीन तयार करने में जुट गई है लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि 2023 की आहट से पहले की पॉलिटिक स्पेक्चर 2018 में 99 सीटों पाजीत के साथ सत्ता में बीजेपी को शिकस देख लोटी कॉंग्रिस के क्या लोटने के दिन आ चुके हैं ऐसा हम नहीं कह रहे हैं जिस तरह से कॉंग्रिस के अपने ही समर्थक केस वर मुखर हो रहे हैं उनसे ये तमाम सवाल उठना लाजमी है एक तरफ हाली के पाच रागजीव के चुनावी नतीजों ने कॉंग्रिस को आएना दिखाया जिसके बाद 2023 के अंत में होने वाले 36 गार्ड, MP और राजिस्थान के रंड पर सबकी नजरे ठीकी हैं लेकिन यहां भी कॉंग्रिस का सबसे मजबूत किला राजिस्थान को बचाने की चुनावती बनी हुई है जिसको लेकर के राजनीती के चाणक के माने जाने वाले अशुक गैलोत अपना लगातार दाव धी खेलते वे दिखाई देते हैं कभी अलग से क्रिशी बजट के जरिये तो कभी पुरानी पेंशन की दाव को चला कर लेकिन यह सारे दाव तब फेल हो जाते हैं जब सरकार के अपने ही नमायंदे उन्हें बढ़ते भष्टाचार परिक्षाओं में धांधली राजिस्थान को मर्दों का प्रदेश कहने ज प्रस्थ हो चुकी है नेता विकास का अजेंडा लेकर आते हैं और पार्टी के अजेंडी के विकास में लग जाते हैं कुछ ऐसा ही राजस्थान की बीजेपी में भी देखने को मिल रहा है पूर्वी सीम वसंद्रा राज्य की दिल्ली तक दौड उनकी बीचैनी को बताती है जिस तरह जहां वसंद्रा राजेगुट समर्त की मांग कर रहा है कि 2030 में वसंद्रा को सिंफेस बना कर चुनाव लड़ा जाए तो वहीं बीजेपी का दूसरा धड़ा बीजेपी के प्रदेशाध्यक्ष यानि कि सतीश पुन्या राजस्थान में अपनी जमीन मस्बूत करने में जुटे हैं और इस स्वीच आम आदमी पार्टी ने एलान कर दिया कि राजिस्थान में कॉंग्रिस और बीजेपी से नाराज नेताओं के लिए नया विकल्ब बनेगी और खुला नियौता दोनों ही पार्टी के नेताओं को क्या है बर्षते वह चवी बेदाग हो अब सवाल यह है कि आम आदमी पार्टी का फोकस क्या होगा आम आदमी पार्टी की रणनीती क्या होगी वो कौन से मुद्धे होंगे जिन पर आम आदमी पार्टी आम आदमी की राह आसाथ करेगी और आब बात चलिए जन्नता की करते हैं जो उनके द्वारा चुने गए न प्रतिशत है तो राजस्थान की मैं बात करूं तो 32.3 प्रतिशत पहुंच चुकी है जो कि अब तक के सबसे डरावने आकड़े हैं कानून विवस्था पर लगाता सवाल उठ रहे हैं तो वही महिलाओं की सुरक्षा पर भी सवाल उठ रहे हैं ऐसे में आपके आंधी ने इन प्रतिशत है तो